नमस्कार सभी को, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube platform Teachers Spotlight by JRF Adda पे। दोस्तों आज जो है इंपॉर्टेंट टॉपिक पे अपन बात करने वाले हैं। सबसे पहले तो बोलना चाहूंगा जो सेशन है उनके लिए होने वाला है जो you know reasoning से काफी डरते हैं या ऐसा लगता है कि रीजनिंग मुझे आती नहीं है, है ना। और DSSSB exam में चाहे आपका टीजीटी का है, पीजीटी का है, ठीक है, उसमें हमारा 20 नंबर का जो रीजनिंग है वो आपसे पूछा जाएगा। तो कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट है जो आप सभी के सामने रखने वाला हूं कि इनिशियली अगर हम इनसे स्टार्ट करेंगे कि ठीक है कि हमने बस हमारा जो है फर्स्ट टाइम हम लोग एग्जाम में किसी भी एग्जाम में अपीयर हो रहे हैं, तो कुछ ऐसे चार पांच अपने टॉपिक्स हैं वो आप लोगों को बताने वाला हूं कि इनिशियली अगर अपन स्टार्ट करेंगे तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ हमारा क्वेश्चन पेपर जो होगा डेफिनेटली आपका सॉल्व करने लायक जो है अपन कर पाएंगे एग्जाम तक। और फिर बाकी की जो चीजें हैं ना वो मैं आपको बाद में बता दूंगा, ठीक है। तो इनिशियली जो है आपको स्टार्ट करना है, कुछ टॉपिक्स आप सभी के सामने हैं वो वन बाय वन करके बताता हूं। उससे पहले बोलना चाहूंगा कि चैनल पे अगर फर्स्ट टाइम आप लोग आए हैं तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करिएगा। बात है सबसे पहला जो टॉपिक है हमारा होने वाला है इनइक्वालिटी का, है ना। जैसे कि इनइक्वालिटी का बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, है ना, बेसिक कंसेप्ट है, आप लोगों को ध्यान में रखना है, थोड़ा सा आप लोगों को सीखना है, बस आपको प्रैक्टिस करनी है। जैसे मैंने रेगुलर मेरी क्लासेस हैं उसमें आपको इनइक्वालिटी का ही मैंने टॉपिक करवाया भी है, है ना। तो थोड़ा सा हमें समझना है, चार पांच रूल्स एंड रेगुलेशन है ध्यान में रखने हैं हमें, बस बाकी की लॉजिकली जो है हमें सोचते हुए सारी चीजें करनी है और आसानी से जो है आपका फर्स्ट टॉपिक क्लियर हो जाएगा। सेकंड हमारा होता है वेन डायग्राम्स के क्वेश्चन, है ना। वेन डायग्राम के क्वेश्चन जो आपके पूछे जाते हैं DSSSB के एग्जाम में। अच्छा मैं बता कैसे रहा हूँ, DSSSB का पेपर आप उठा के देखेंगे ना तो आपको ये टॉपिक ज्यादा ज्यादा you know नजर आएंगे कि ऐसा भाई आपके एग्जाम में पूछा गया है। फिर हमारा एक सिलॉग्स का हमारा you know concept होता है, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। डायरेक्शन वाले क्वेश्चन है जो आपके बनते हैं, है ना, डायरेक्शन वाले कि एक अपने गंतव्य स्थान पे 2 किलोमीटर उत्तर दिशा में गया, समथिंग, ये वाले क्वेश्चन जो होते हैं, ठीक है जी। साथ में हमारे ब्लड रिलेशन वाले क्वेश्चन है वो आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसके अलावा जो आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है पजल, किसी भी एग्जाम में चले जाओ रीजनिंग में पजल ना आए ऐसा हो नहीं सकता, तो वो जो है आपको सीखना है। But what I am telling you, आप स्टार्ट है ना, स्टार्ट इन्हीं कुछ इनिशियल टॉपिक से करिए। एकदम से पजल पे जाते हैं, मेरा खुद का पर्सनल मानना है कि अगर स्टार्टिंग से ही छोटे छोटे टॉपिक्स हम देखेंगे तो थोड़ा बहुत हम एक्चुअली लॉजिकली सोचना क्या है स्टार्ट कर पाएंगे, तभी जो है पजल आप सॉल्व कर पाएंगे और उसको सही भी आप लोग कर पाएंगे। तो ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है जो मैंने मैं करता हूं मेरे एग्जाम्स में और जो मैंने किया मेरे एग्जाम्स में। I hope आप लोगों को अच्छा लगा होगा। तो ये छह टॉपिक है, एक बार ट्राई करके देखो इनिशियली इन टॉपिक को, डेफिनेटली कुछ ना कुछ आपके एग्जाम के लिए तैयार हो जाएगा। तो I hope चीजें जो हैं समझ में आई होंगी, सेशन पसंद आया होगा। छोटा सा सेशन था, ठीक है, ज़्यादा नहीं स्ट्रेच करना चाहूंगा, जो इन्फॉर्मेशन मुझे देनी थी वो मैं दे चुका हूँ। एंड कुछ भी इसके अलावा डाउट होता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। बने रहिए Teachers Spotlight by JRF Adda के साथ। धन्यवाद।